एक गुसाई जी थे, गुसाई जी, और इनको बड़ा प्रेम करते थे, इनकी बड़ी सेवा किया करते थे, इनका बड़ा ध्यान रखा करते थे, बहुत ही ज़्यादा इनका ध्यान रखते थे। वो कोई लीला घटी, ठाकुर जी के मन में अनेकों अनेक लीलाएं आती हैं। ऐसी लीला उन्होंने की कि गुसाई जी को संदेह हो गया, ये भगवान कैसे हो सकते हैं, जब ये अपना भी ध्यान नहीं रख सकते तो भगवान कैसे, क्या बाकी भगवान है? तब भगवान ने इन्हें स्वप्न में उनको कहा कि देखो गुसाई जी, आप हमें भगवान भी मानना चाहते हो और आप हमें गोपाल भी मानते हो, तो एक ही जगह पे हम दो भाव प्रदर्शन कैसे करेंगे? या तो छोटा बालक ही मानो या फिर भगवान ही मानो। तो उन गुसाई जी को कहा कि जो भाव आप हृदय से मानोगे हम उसे पालन करेंगे। तो ये मैसेज हम सबके लिए है, जो हमारे मन में भगवान के प्रति स्वरूप हो वो एक और क्लियर हो, वो क्लियर होना चाहिए। अगर आप उन्हें लड्डू गोपाल मान रहे हैं तो फिर उनसे उम्मीद मत रखिए कि वो तुम्हारे घर बनवाने आएगा। अगर आप उन्हें लड्डू गोपाल मान रहे हैं तो फिर उम्मीद मत कीजिए कि वो तुम्हारी गाड़ी बंगले सब खड़े करवा देगा। उनके लिए तो फिर तुम ही खड़े करो, फिर उनकी सेवा तुम करोगे, वो तुम्हारे आके काम करने वाला नहीं है। बालक, तुम्हारा बेटा जब तीन साल का था, तुम्हारे बेटे ने तुम्हारे लिए कोई काम किया क्या? तुम्हारा बेटा नौकरी गया क्या करने? तुम्हारे घर बनवाए क्या? दो तीन साल के, पांच साल के। तो इतने बाल रूप में अगर भगवान को भजते हो तो फिर उनसे अपेक्षा मत रखो, अपना प्यार दो उन्हें। और अगर उन्हें भगवान मानते हो तो फिर लड्डू गोपाल मत कहो कि आप छोटे से हो। दो दो भाव एक साथ नहीं चलना चाहिए, एक भाव पे दृढ़ हो जाओ और एक भाव आपका कल्याण करेगा, उसी भाव में ठाकुर आपको प्रेम करेंगे।